हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए ap का ये क्वेश्चन लेकर आए हैं जो कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देता है। हम आपको ये क्वेश्चन तरीके से कराएंगे, बिल्कुल फील के साथ, ना कि याद कराएंगे, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन बोल रहा है if the mth term of an ap is 1 upon n, मतलब कि ap है उसका जो mth term वो 1 अपॉन एन है और उसी ap का जो nth term है ए एन वो 1 अपॉन एम है। तो आपको प्रूफ करना है कि इसका जो एम एन एथ टर्म है, एम एन एथ टर्म वो 1 है, आपको ये प्रूफ करना है। तो जैसे कि हम आपसे बोलते हैं टेंथ टर्म है तो टेंथ टर्म के लिए आप क्या लिखते हो ए टेन, आपसे नाइन्थ टर्म बोले तो क्या लिखते हो आप ए नाइन। ऐसे ही M N M एथ टर्म बोला है हमने आपसे, क्या बोला है एम एथ टर्म, तो एम एथ टर्म के लिए आपको क्या लिखना पड़ेगा ए एम। तो देखिए ए एम की वैल्यू कितनी दे रखी है 1 अपॉन एन। ए एम को कैसे लिख सकते हैं हम लोग, a plus m minus one into D equals to 1 upon n, ये सब तो आपको पता होगा, ठीक है। इसी तरीके से हमको दे रखा है nth term, nth term के लिए क्या लिखना पड़ेगा आपको a n equals to 1 upon m, ठीक है। और ए एन का फॉर्मूला क्या होता है a plus n minus one into D equals to 1 upon m, ठीक है बच्चों। ये आ गई आपकी फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन। अब आपसे बोल रहा है प्रूफ कीजिए एम एन एथ टर्म जो है वो 1 है। अब एम एन एथ टर्म आपसे अगर मैं बोलूँ ए टेन निकालिए तो ए टेन के लिए आप क्या करोगे ए प्लस नाइन डी, या फिर आप क्या करोगे a plus ten minus one into D, यही तो करोगे। तो आपके लिए पास अगर आपको टेंथ टर्म निकालना है उसके लिए आपके पास ए होना चाहिए और डी होना चाहिए। इसी तरीके से अगर आपको एम एन टर्म निकालना है तो आपके लिए ए भी होना चाहिए और डी भी होना चाहिए। तो हमारे पास दो इक्वेशन है, देखिए फर्स्ट एंड सेकंड, दो साइमल्टेनियस इक्वेशन है, इनको हम सॉल्व कर सकते हैं ना, किससे, एलिमिनेशन से। तो हमने क्या किया, सेकंड में से फर्स्ट को माइनस कर दिया, या फिर फर्स्ट में से सेकंड को माइनस कर दिया, फर्स्ट माइनस सेकंड। तो देखिए इसमें से हम इसको माइनस करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं a plus m minus one into D minus a plus n minus one into D equals to 1 upon n minus 1 upon m, ठीक है बच्चों। अब हम माइनस को अंदर भेजेंगे, यहाँ पे क्या है a plus m minus one into D, यहाँ पे minus a minus n minus one into D equals to 1 upon n minus m. तो इसके लिए हम एलसीएम लेंगे, क्या आएगा एम इंटू एन और ऊपर एम माइनस एन। ये कैसे आया, अगर इसमें प्रॉब्लम है बच्चों तो मैं बताता हूँ क्या होता है। जब हमारे नीचे डिफरेंट हो, मतलब अनलाइक फ्रैक्शन हो, नीचे लाइक नहीं हो अनलाइक हो, तो अगर आपको एलसीएम लेना नहीं आ रहा तो आप क्या कीजिए, नीचे वालों का मल्टीप्लाई कर दीजिए, मल्टीप्लाई किया इस वाले को यहाँ भेज दीजिए, इस वाले को यहाँ भेज दीजिए, ठीक है। तो मैंने यही किया, नीचे वाले को मल्टीप्लाई कर दिया एम एन, इसको यहाँ भेज दिया एम, इसको यहाँ भेज दिया एन, हर एक क्वेश्चन में लागू हो जाएगा ये चीज़, ठीक। इसके बाद देखिए ए से एक कैंसिल आउट हो गया, इसमें और इसमें कुछ कॉमन है, उस कॉमन चीज़ को निकाल लेते हैं बाहर, क्या आएगा डी।
ठीक है बच्चों, यहाँ पे क्या बचा? एम माइनस वन माइनस ये वाला और फिर N minus one equals to M minus N upon M N. ठीक है बच्चों, यहाँ से क्या किया हमने, अंदर सॉल्व किया हमने, M minus one minus N और माइनस माइनस प्लस वन, ये माइनस एन है, minus one plus N cancel out, यहाँ पर क्या बचा? M minus N upon M N. ठीक है, यहाँ पे क्या बचा? M minus N, D bracket में क्या बचा? M minus N equals to M minus N upon M N. और यहाँ से आए तो बच्चों आपको एक चीज़ दिख रही होगी साफ क्लियरली कि ये चीज़ और ये चीज़ आपस में कैंसिल आउट हो रही है, तो ये कैंसिल आउट हो गई। तो यहाँ से आया क्या बचा? D into one, D equals to one upon M N. देखिए बच्चों, मैंने क्या बोला था, आपके पास ए भी होना चाहिए, आपके पास डी भी होना चाहिए। आपके पास डी आ गया, अभी ए नहीं आया, तो ए कैसे आएगा? इस वाली वैल्यू को आप या तो इसमें रख दीजिए या फिर इसमें रख दीजिए, आप कहीं भी पुट कीजिए आपका ए निकल आएगा। ठीक है ना, तो करके दिखाएं, करते हैं दूसरे पेज पे। अब देखिए बच्चों, नेक्स्ट पेज पर हम आ चुके हैं। ये मैंने फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन लिख ली, जो कि हम वहाँ पे हमने लिखी थी। देखिए ये रही फर्स्ट इक्वेशन और ये रही सेकंड इक्वेशन, इसको हमने यहाँ पे एज इट इज़ लिख लिया। और डी की value one upon M N आई थी, ये भी हमने लिख ली। अब क्या करना था, डी की वैल्यू को या तो यहाँ पुट कर लो या यहाँ पुट कर लो, आपकी मर्जी। मैं फर्स्ट में पुट कर लेता हूँ, मेरे पास ए की वैल्यू आ जाएगी। तो मैंने क्या किया, put D equals to one upon M N in equation first. ठीक है बच्चों, तो मैंने क्या किया, A plus M minus one as it is, इसकी जगह ही तो रखा है वन अपॉन एम एन, तो इसकी जगह हमने पुट कर दिया one upon M N equals to one upon N. ठीक है, अब इसके बाद इसको अंदर भेजेंगे तो ए प्लस इसके साथ मल्टीप्लाई होगा पहले, तो M into M upon N minus, फिर इसके साथ मल्टीप्लाई होगा one upon M N equals to one upon N. ठीक है, एम से एम गया, A plus one upon N minus one upon M N equals to one upon N. One upon N से वन अपॉन एन गया, दिख रहा है ना बच्चों, आपको खुद समझ में आना चाहिए ये चीज़ें। और ए प्लस और ये माइनस का था, ए प्लस माइनस माइनस हो गया, A minus one upon M N equals to zero बचा इधर। अब इसको हम इधर भेज देते हैं तो ए की वैल्यू क्या आ गई, वन अपॉन एम एन। देखिए बच्चों, ए की वैल्यू भी यही है और डी की वैल्यू भी यही है। अब आपको क्या शो करना है, M nth term. M nth term के लिए ए और डी आ गया, तो क्या करेंगे हम, ए एम एन फॉर्मूला क्या बनेगा, A plus M N minus one into D, यही तो फॉर्मूला बनेगा। तो मैंने क्या किया, ए की जगह वन अपॉन एम एन रख दिया plus M n minus one into D की जगह क्या किया मैंने, one upon M n put कर दिया। ठीक है बच्चों, देखिए डी की वैल्यू ये रही, ये मैंने पुट कर दी, ए की वैल्यू ये आ गई, ये मैंने पुट कर दी। इसके बाद वही मल्टीप्लाई करिए अंदर के अंदर, तो इसका मल्टीप्लाई इसमें साथ किया, plus M n upon M n minus one upon M n, ये देखिए माइनस का और ये प्लस का कैंसिल आउट, और M n upon M n क्या बचा, वन बचा। तो देखिए A M n equals to one आ गया, क्योंकि इससे ये कटा जीरो और ये बचा वन। तो ये हो गया आपका प्रूफ। सिंपल सा क्वेश्चन था। और यही क्वेश्चन बच्चों एक तरीके से और आता है जहाँ पर आपको ये शो करने के लिए नहीं देगा, ये आपको शो करने के लिए दे रखा है ना, so its m nth term is one, ये नहीं देगा, वो आपसे बोलेगा find the value of m nth term, जिसकी वैल्यू वन निकल के आएगी। आई होप क्वेश्चन बहुत अच्छे समझ में आया हो। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है आपके लिए, आप कमेंट कीजिए। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल पर और भी काफ़ी वीडियोस हैं उनको आप देख सकते हो।